कर लें हिर ₇ यह कुछ है पी कि दो को में सबाइब को बैलकूम चैनल नीटिंग डीजैन बरते कि मैं यह ने आपको यह एक है बच्चे का स्वेटर बताया था जिसका फ्रॉंट ऑस फ्रन्ट पार्ट मैं यह गलागटा के इतना आपको बताया था और बताई था कि आपको मैं sorry back part और front part मैं आपको अभी बताऊंगी तो देखें front part भी मैंने इतना बना लिया है और ये मैंने बाजू की घटाई कर ली है अब इसको करने के बाद हम यहां से जहां हमारा ये बाजू घटके खतम हो गया है वहां से हम इसको अभी चार सलाई और साधा बिन के बाद हम front का गला घटाएंगे क्योंकि यह बच्चे का sweater है तो इसको मैं बहुत उपर से front गला नहीं घटाऊंगी नीचे से घटाऊंगी क्यों बच्चे को पहनने में दिक्कत ना आए मैं इसका border double बनाऊंगी लेकिन फिर भी मैं थोड़ा नीचे से ही घटाऊंगी ताक पहले मैं इसका चार सलाई बिन लेती हूं यह देखिए कि मैंने बना लिया है आप जैसा पल्ला रखती है अगर आप थोड़ा बड़ा रखती है तो आप 6-8 सलाई भी रख सकती है जैसा आपको गला बनाना है यह चोटे बच्चे का है बनाने में बहुत पहनाने में दिक् और 31 फंदे उधर रखोंगी तो इस तरह से यह देखिए पहले मैं इसको हाफाफ कर लेती हूं दो चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला सत्रा अठारा उन्निस बीस 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 और ये 30 30 फंदे मैंने इधर बिन लिये इधर हमारे 31 फंदे हैं जैसा मैंने बैक में किया था 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 और ये 19 फंदे मैं रखूंगी सोल्डर के फिर 2, 4, 6 फंदे मैं घटाऊंगी गले वाले जो बाजू में मैंने जैसे घटाया है जैसा मैंने बैक में भी बताया है और फिर 2, 4 और ये 6 फंदे पहले एक साथ खटाऊंगी एक, दो और इसको ऐसे घटा देंगे फिर ये 2, 3, 4, 5 और ये 6 6 फंदे मैंने घटा लिए अब बाकी सारे फंदे सीधे बिन लूँगी और उल्टा पूरा बिनने के बाद फिर उल्टे तरफ का गला भी साथ में घटाएंगे बैक पार्ट में हम अलग-अलग घटा लेते हैं लेकिन फ्रंट में हमें कोशिस करने चाहिए कि हम दोनों साथ के गले साथ में बनाएं ताकि हमको बिनते समय लंबाई का बार-बार नापना न पड़े लंबाई को और हमको अंदाजा रहे कि हमने कितना पेना है तो पहले मैं ये सीधा फिर उल्टा बिन लेती हूँ फिर साथ के साथ में हम ये उल्टे तरब से इधर का भी गले का फंदा घटा लेंगे ये देखिए उल्टा सेट हमने बना लिया अब इधर देखिए 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 सोल्डर वाले 2, 4, 6 जो हम गले के लिए घटाएंगे और बच्चा हमारे पास 5 फंदे तो इधर के हम 5 फंदे घटाएंगे इधर हमने 6 फंदे घटाए थे यहां से मैंने घटाया है वहीं पे मैं इस तरह से सलाई डालती हूँ और यहां पे हम दूसरा उन लगाएंगे दूसरा गोला आप यहां पे जोड़ लीजिए क्योंकि यह हम साथ के साथ में बिनते जा रहे हैं तो यहां में दूसरे उन की जरूरत पड़ेगी इस तरीके से देखिए हम दूसरा उन जोड़ के और यहां पे उल्टा उल्टा यह पाच फंदे यहां पे घटा लेंगे एक तो तीन चार और यह पांच अब इस उन को इसी तरह मैंने फसाया है क्योंकि इसको ऐसे आप फसा लेंगी तो बाद में गले का फंदा जब हम उठाएंगे तो इसमें कोई दिकत नहीं आती है इस तरीके से अब यह पूरा उल्टा भी लेंगे और सीधी तरब से अपनी दिजाइन भी डालेंगे यह देखिए मैंने सीधी तरफ यह बिन लिया अब इस तरफ हम पहले तीन फंदा घटाएंगे जैसा कि बाजू में घटाया है हमने और बैक में भी इसी तरीके से घटा है यह देखिए यह तीन फंदा घट गया और अब हमारी डिजाइन यहाँ क्योंकि हमारी यह डिजाइन नहीं पड़ पाएगी क्योंकि हमने गला घटाया है तो बीच का यह हिस्ता नहीं बन पाया तो यह मैं चार फंदे साधे रख रही हूँ अब यह डिजाइन डालूंगे यह देखिए इसी तरफ उल्टे तरफ भी हम गला घटाएंगे अभी मैंने तीन घटाया है फिर दो फिर एक सीधी तरफ और उल्टे तरफ यहाँ पे मैंने डिजाइन बनाया है क्योंकि अगर मैं यहाँ डिजाइन नहीं बनाती और फिर गला जब घटा तो यहाँ पे बहुत जब हम उल्टा बनाएंगे तो यह थोड़ा सा गैपिंग जादा हो जाता है तो यहां पर मैंने यह डिजाइन डाला है जहां तक मेरी डिजाइन पड़ी है और सीधी तरफ यहां जब हमने तीन फंदे घटाए हैं तो यहां मैंने यह वाली डिजाइन नहीं डाली है तो पूरा गला घटानी के बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ, यहांसे घटा लिया अब यहाँ पर मुझे तरब से 1 फंदा घटाना है, तीन दो एक तो यह जो हम फ्रण्ट का गला घताते हैं देखिए, यह गला हमारा घटने के बाद लगभग ये देखिए आधी दूरी तक ये आता है जब हमारा गला पूरा घट जाता है इस तरीके से देखिए और अब इतनी लंबाई हम साधा बनाएंगे और ये करने के बाद फिर हम सोल्डर को जोड देंगे तो इतना डीप हमारा ये फ्रंट गला घटता है जिस तो हमारा ये गला सेट हो जाता है ये देखिए इस तरीके से जब मैंने ये घटाया है आप ये देखिए ये ऐसे तो ये हमारा पिल्कुल हाफ है यहां से और इतना हमारा ये अब ये 19-19 फंदे को हम इतनी लंबाई होने तक बना लेंगे जितना हमने बैक में रखा है तो पहले मैं इतना बना के फिर आपको दिखाती हूँ ये देखिए इस तरीके से ये बैक का गला छोटा सा घटता है और फ्रंट का ये इतना मैंने थोड़ा बड़ा ही रखा है जैसा कि मैंने आपको बताए कि बच्चे को पहनने में दिक्कत ना आए और ये इस तरीके से ये भी मैं सीधी सलाय बना रही हूँ और उल्टी सलाय में मेरा ये पला कंप्लेट हो जाएगा तो इस तरीके से ये फ्रंट काला घटता है और ऐसे ये बैक काला तो दोस्तों कि मुझे उम्मीद है कि आपको ये जरूर समझ में आ गया होगा आपको पसंद भी आया होगा अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक जरूर करिएगा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा और मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए मैं आपको ऐसी नई नई डिजाइन बताती रहूँगी मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई